आपका पहला सवाल है, कौन सा जानवर मरने के बाद भी खड़ा रहता है? आपके ऑप्शंस हैं ए चिंपांजी, बी घोड़ा, सी ऊंट, डी हिरण। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी घोड़ा। आपका दूसरा सवाल है, सबसे बुद्धिमान मछली कौन सी होती है? आपके ऑप्शंस हैं A dolphin, B shark, C whale मछली, डी इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए डॉल्फिन। आपका तीसरा सवाल है, पुलिस का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? आपके ऑप्शंस हैं ए जनता की सुरक्षा, बी समाज कल्याण, सी समाज सुधार, डी अपने परिवार की सुरक्षा। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए जनता की सुरक्षा। आपका चौथा सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो पैदा होते ही अपनी मां को खा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए शेर, बी सांप, सी हिरन, डी बिच्छू। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बिच्छू। आपका पांचवा सवाल है, भारत का सबसे बड़ा चिड़ियाघर किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं A Mumbai, B Delhi, C Chennai, D Bengaluru. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चेन्नई। आपका छठा सवाल है, गधों का मेला भारत के किस राज्य में लगता है? आपके ऑप्शंस हैं A Jammu Kashmir, B Rajasthan, C Assam, D Tamil Nadu. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी राजस्थान। आपका सातवां सवाल है, तितली के कितने पैर होते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए दो पैर, बी छह पैर, सी पांच पैर, डी बारह पैर।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी छह पैर। आपका आठवां सवाल है, कौन सा जानवर 200 साल तक जीवित रहता है? आपके ऑप्शंस हैं ए हिरन, बी कछुआ, सी भालू, डी चमगादड़। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कछुआ। आपका नौवां सवाल है, फेसबुक का मालिक निम्न में से कौन है? आपके ऑप्शंस हैं A Mukesh Ambani, B Bill Gates, C Ratan Tata, D Mark Zuckerberg. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी मार्क जुकरबर्ग। आपका दसवां सवाल है, पक्षियों का राजा किसे कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए तोता को, बी कोयल को, सी कबूतर को, डी बाज को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बाज को। आपका ग्यारहवां सवाल है, छोटा भारत निम्न में से किस देश को कहा जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए भूटान को, बी रूस को, सी ईरान को, डी फिजी को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी फिजी को। आपका बारहवां सवाल है, किस जानवर का दूध सबसे महंगा बिकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए ऊंट, बी घोड़ा, सी शेरनी, डी हाथी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी शेरनी। आपका तेरहवां सवाल है, किस जीव का खून हरे रंग का होता है? आपके ऑप्शंस हैं ए सांप, बी गिरगिट, सी मछली, डी उल्लू।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी गिरगिट। आपका चौदहवां सवाल है, वुलर झील किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शंस हैं ए जम्मू कश्मीर में, बी मैसूर में, सी उत्तराखंड में, डी गुजरात में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर में। आपका पंद्रहवां सवाल है, किस देश के लोग गधे का दूध पीते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए चीन, B Bharat, C Singapore, D Iran. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ईरान में। आपका सोलहवां सवाल है, किस जानवर के दूध से कभी दही नहीं जमता है? आपके ऑप्शंस हैं ए गाय, बी बकरी, सी हाथी, डी ऊंटनी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ऊंटनी। आपका सत्रहवां सवाल है, चिंगम बनाने में किस जानवर के मांस का प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ए बकरी, बी चीता, सी सुअर, डी किसी का नहीं। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी सुअर। आपका अठारहवां सवाल है, पूरे विश्व में एक शक्ल के कितने लोग होते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए सात लोग, बी चार लोग, सी आठ लोग, डी दो लोग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सात लोग। आपका उन्नीसवां सवाल है, लाल किला को बनाने में कितने वर्ष का समय लगा था? आपके ऑप्शंस हैं ए पाँच वर्ष, बी आठ वर्ष, सी दस वर्ष, डी बाईस वर्ष।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी दस वर्ष। आपका बीसवां सवाल है, भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शंस हैं A Goa, B Bihar, C Sikkim, D Rajasthan. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गोवा। आपके लिए सवाल है, अत्यधिक गुस्सा आना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? आपके ऑप्शंस हैं ए खून खौलना, बी नौ दो ग्यारह होना, सी कमर कसना, डी टांग अड़ाना। दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब क्या होगा आप लोग कमेंट करिए और वीडियो के अंत में अपना टोटल स्कोर जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए सवालों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।